तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो बीए फ़र्स्ट ईयर के बीए सेकेंड सेमेस्टर के प्राचीन इतिहास की महासंग्राम रिवीजन वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से लगभग लगभग जो प्रश्न आपकी परीक्षा में आने ही वाले हैं। और मैं बिना देरी के वीडियो को शुरू करूंगा। मैं आपको फिर से बोल दे रहा हूं कि गारंटी लेता हूं, यदि आप वीडियो कंप्लीट देख लेते हो, जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूं उनका उत्तर तैयार कर लेंगे तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता, हंड्रेड परसेंट गारंटी। और इसमें वो भी क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले वर्षों में बार बार पूछे गए हैं, इस बार भी पूछे गए हैं और आपकी परीक्षा में आने को उम्मीद है। और इस वीडियो में क्वेश्चन भी है और उसका उत्तर भी है, पूरी पीडीएफ तैयार है, बस आपको जानना है कि कौन कौन से क्वेश्चन तैयार करना है बस, ठीक है। पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि अभिलेख से क्या तात्पर्य है, अभिलेख किसे कहते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ भी चुका है। उत्तर लिखेंगे कि इतिहास की जानकारी में अभिलेख सबसे विश्वसनीय साधन है, मतलब कि सबसे विश्वास करने वाला एक जरिया है जिसके माध्यम से आप इतिहास को जान सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही विश्वास करने वाला साधन है, ठीक है, जिसके बारे में हम जानते हैं इतिहास में। ये अभिलेख शिलाओं, स्तंभ, गुफाओं, धातुओं, पात्रों में खुदे हैं। मतलब कि जो अभिलेख हैं इनको जो शिलाएँ बड़ी बड़ी होती हैं, स्तंभ जिसको खंभे बोलते हैं, ठीक है, जैसे आपने अशोक का स्तंभ तो देखा ही होगा, ठीक है, उसी तरह अशोक के स्तंभ में क्या आपको इंडिकेट करता है, ठीक है, कोई ना कुछ कुछ चीज़ आपको इंडिकेट, उसी तरह बहुत सारे स्तंभ थे, वो अलग अलग चीज़ों को इंडिकेट करते थे, किसी चीज़ को, ठीक है, चिन्हित करते थे कि इसके बारे में ये जानकारी दे रहा। गुफाएं भी अलग अलग थी जिसके माध्यम से आपको इतिहास के बारे में जानकारी मिलती कि हाँ इस चीज़ के बारे में यहाँ पर थी या फिर रही होगी। धातु पत्र यानी कि बहुत सारे जो पात्र थे, तांबे के बर्तन थे, अन्य भी बहुत सारी चीज़ें थी, ठीक है, स्तंभ थे, गुफाएं थी, शिलाएँ थे। इसमें क्या होता था, कुछ देखिए लिखा होता था, जैसे कि आप कॉपी पे पेन के माध्यम से लिखते हैं, इसी तरह बड़े बड़े जो पत्थर हुआ करते थे, बड़े बड़े जो स्तंभ हुआ करते थे, बड़ी बड़ी गुफाओं हुआ करती थी, ठीक है, वो भी किसी न किसी चीज़ को इंडिकेट करती थी, ठीक है, और उस पर कुछ ना कुछ मेंशन होता ताकि लोग जान सके कि हाँ इस चीज़ के बारे में यहाँ पर ये चीज़ थी, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया गया, ये अभिलेख शिलाओं, स्तंभ, गुफाओं, धातु पत्रों में खुदे तथा संस्कृत, पाली, प्राकृत भाषाओं में हैं। इनसे काफ़ी जानकारी मिली, जैसे कि अशोक के अभिलेखों से उसके धर्म तथा साम्राज्य की सीमाओं की जानकारी मिली है। राजकवि हरिश्रेण का प्रयाग स्तंभ पर लिखा लेख समुद्रगुप्त के संबंध में पर्याप्त ज्ञान देता है। इसी प्रकार अन्य अभिलेख हमें ऐतिहासिक जानकारी देते हैं। यानी कि जितने भी अभिलेख थे, तो अभिलेख का मतलब यही हुआ कि जो शिलाएं, बड़े बड़े पत्थर, खंभे, गुफाएं, ठीक है, बर्तन, ठीक है, धातुओं के, तो ये सब चीज़ क्या करते हैं, हमारे इतिहास के बारे में हमको जानकारी दिलाते हैं और इनके माध्यम से हमें जानकारी मिलती है कि इतिहास में पहले कुछ कुछ भी हुआ था या फिर ऐसा कुछ किया गया था, ठीक है। तो इतिहास की जानकारी देते हैं कौन, अभिलेख। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे अभिलेख के बारे में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्मारक किसे कहते हैं, तो जानिए स्मारक के बारे में। तो इसका उत्तर लिखेंगे, प्राचीन स्मारकों के अंतर्गत भवन, मंदिर, विहार, स्तूप, मठ, मूर्तियाँ, चित्रकारी, भवनावशेष आते हैं। प्राचीन स्मारकों को प्रकाश में लाने का श्रेय भारत के पुरातत्व विभाग को है। इसके देखरेख में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, तक्षशिला, मथुरा, सारनाथ और कसिया, पाटलिपुत्र, नालंदा, राजगीर, सांची, बौर, ठीक है, भरहुत, लक्ष्मणेश्वर, अगदी, हस्तिनापुर, विराटनगर, रोपड़, लोथल आदि अनेक स्थानों में खुदाई हुई है। यानी कि स्मारक का सिंपल सा मतलब ये हुआ, तो स्मारक वही चीज़ होती है जो किसी व्यक्ति या किसी घटना जो होती है उसकी एक तरीके से बोल सकते हैं कि उसकी होती स्मृति में बनाई गई है, ठीक है। कोई व्यक्ति है या फिर कोई घटना हुई है तो उसके स्मृति में बनाई गई जो चीज़ें होती है उसको स्मारक कहा जाता है। तो भाई मंदिर में कोई ना कोई भगवान की पूजा ही होती है, इसी तरह मूर्तियाँ भी होती हैं, प्राचीन बड़े-बड़े भवन हैं, ठीक है, बड़े-बड़े मकान टाइप के, ठीक है, भवन जिसमें किसी न किसी की याद में या फिर किसी न कोई घटना हुई उसके उसमें बनाया जाता है, ठीक है। तो ये होता स्मारक, ठीक है। और इनके कुछ अलग-अलग स्थानों पर इनके बारे में जानकारी मिली है, इन स्थानों पर देखा गया है इन सभी को, ठीक है। यहाँ पर आपको मिलेंगे स्मारक इन स्थानों पर। अगला क्वेश्चन है कि महाजनपद से क्या आशा है, तो महाजनपद के बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि लगभग एक सहस्र ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक के युग को भारतीय इतिहास में जनपद या महाजनपद युग कहा जाता है। तो ध्यान से फिर से सुन लीजिए, लगभग एक सहस्र ईस्वी से पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक के जो समय था उसको भारतीय इतिहास में या फिर इतिहास की भाषा में जनपद या फिर महाजनपद युग कहा जाता है, ठीक है। समस्त देश में एक सिरे से दूसरे सिरे तक जनपदों का तांता लगा हुआ था। एक प्रकार से जनपद राजनीतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक जीवन की इकाई बन गए थे। तो इस प्रकार लिखेंगे जनपद के बारे में, ठीक है। अब बढ़ते अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न है कि गणतंत्र किसे कहते हैं, ठीक है। तो गणतंत्र के बारे में जानते हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि गणतंत्रों में शासन की बा, ठीक है, भागडोर जनता के हाथों में होती थी। मतलब गणतंत्र में शासन की जो भागडोर है मुख्य, वो जनता के हाथों में होती थी। इस प्रकार के राज्य राजाओं द्वारा शासित नहीं होते थे। महाजनपदों में वज्ज, मल्ला, सूरसेन इत्यादि राजाओं को गणतंत्र राज की संज्ञा प्रदान की जाती थी, ठीक है। पाणिनि की अष्टाध्यायी तथा बौद्ध साहित्य में और गंगा घाटी के समीप गणतंत्रों का उल्लेख मिलता था। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक परिचय गणतंत्र के बारे में, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत पर ईरानी प्रभाव की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन हालांकि बहुत ही महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कुछ उम्मीद है कि आ भी सकता है, तो चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। चलिए इसका उत्तर लिखेंगे कि शाखा मनीषी, जिनका नाम ईरानी, ठीक है, तो ये हमारे देश पे शासन कर चुकी हैं, ठीक है। तो इनके शासन जब हमारे देश पे किया तो उससे हमारे देश पे कोई अस्थायी प्रभाव इम्पैक्ट नहीं पड़ा, ठीक है। और ईरानियों का भारत पर न केवल राजनीतिक क्षेत्र में बल्कि आर्थिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में भी उल्लेखनीय प्रभाव है, ठीक है। मतलब कि कोई अस्थायी प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन इम्पैक्ट तो पड़ा। और वही बताया गया कि ईरानियों का जो हमारे भारत देश पे है वो राजनीतिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में और सांस्कृतिक क्षेत्र में बहुत ही उल्लेखनीय, जिसके बारे में कोई जानकारी दी गई हो, उसका प्रभाव पड़ा है, ठीक है, भारत में। उसके बाद पंडित श्री राम गोयल जी ने कहा है कि अब भारत पहली बार विदेशी संस्कृतियों के घनिष्ठ संपर्क में आया है। भारतीय सैनिकों द्वारा यूनानी युद्धों में भाग लेने से भारतीय जन यूनान से परिचित हुए और यूनानी भारत से, यानी कि जब भाई लड़ाई भारतीय सैनिक द्वारा यूनानी में युद्ध में भाग लेने के लिए दोनों आपस में परिचित हुए, यूनानी लोग भारत से, भारतीय लोग यूनान से, ठीक है। वास्तव में राजनीतिक संपर्क से दोनों देशों में लाभ हुआ, व्यापार की प्रगति हुई और सांस्कृतिक आदान प्रदान भी हुए, ठीक है, यानी कि रीति रिवाज का अदला बदला हुआ। संगठित फारसी साम्राज्य को देखकर भारत में भी उसी प्रकार साम्राज्य स्थापना की महत्वाकांक्षा जागृत हो उठी या फिर इच्छा जाग उठी। साम्राज्य प्रशासन के क्षेत्र में प्रांतीय शासन का सूत्रपात हुआ और इन प्रांतों का क्षत्रपी कहा गया, ठीक है, इन प्रांतों को क्षत्रपी कहा गया। भारत में फारस के संपर्क से ही अरेमई लिपि का विकास हुआ और इसी के बाद खरोष्ठी लिपि का आविष्कार हुआ। इस बात को ध्यान रखें, खरोष्ठी लिपि का यहीं से आविष्कार हुआ है, ठीक है। अब अगला प्रश्न है भैया, ध्यान से सुन लीजिएगा कि भारत, प्राचीन भारतीय स्रोत के रूप में मुद्राओं का महत्व बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हालांकि डिटेल में इस वीडियो में नहीं इंक्लूड है, लेकिन महत्वपूर्ण है, इसका उत्तर आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। उत्तर आप लोग बेसिक सा लिख सकते हैं कि प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी में मुद्राओं का सबसे बड़ा और बहुत ही योगदान रहा है। मुद्रा के बारे में आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो आप इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, सिंपल सा गूगल कर लीजिएगा, उत्तर आपको आपके समस्त मिल जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के इतिहास बोध के विषय में विदेशी लेखकों की क्या अवधारणा, यानी कि भारतीय इतिहास के बारे में जो विदेश के लेखक हैं, विदेश के जो राइटर हैं, कवि हैं, लेखक हैं, उनका क्या अवधारणा रही है, ठीक है, देश के प्रति। हालांकि क्वेश्चन बहुत कमाने की उम्मीद है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, तो आपकी इच्छा तैयार भी कर सकते हैं, ठीक है। उत्तर आप लोगों के समझते हैं। लेकिन जो नेक्स्ट क्वेश्चन प्रस्तुत है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गारंटी वाला है, एक हज़ार एक सौ परसेंट फंसेगा। महाकाव्य से आप क्या समझते हैं, महाकाव्यों के बारे में बताइए, महाकाव्य कितने हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। और ये गारंटी वाला क्वेश्चन आज तक परीक्षा में छूटा ही नहीं, हमेशा आता है, तो इस बार भी आएगा, तो इसके बारे में जरूर जानेंगे। उत्तर लिखेंगे कि महाकाव्यों में रामायण तथा महाभारत की गणना की जाती है। अगर महाकाव्य अगर शब्द आता है या फिर महाकाव्य की बात होती है तो वहाँ पर सबसे पहले रामायण और महाभारत की गणना की जाएगी, क्योंकि महाभारत और रामायण एक बहुत बड़े महाकाव्य हैं, ठीक है। उसी के बाद लिखेंगे रामायण की रचना महाकवि महर्षि वाल्मीकि ने की है। भाई दो महाकाव्य हैं, रामायण और महाभारत, जिसमें से महाभारत की जो रचना है वो महाकवि महर्षि वाल्मीकि जी ने की है और इसे संस्कृत साहित्य का आदिकाल सॉरी आदि काव्य माना जाता है।
किसको? रामायण को संस्कृत साहित्य का आदि काव्य यानी कि रचना माना जाता है, कविता मानी जाती है। इससे रामायण कालीन संस्कृत की सम्यक जानकारी उपलब्ध होती है। इससे रामायण काल के समय की जो रीति रिवाज, कल्चर थी, सिस्टम था, उस चीज़ की जानकारी आज हम लोग पढ़ते हैं, देखते हैं, समझते हैं, तो उसकी जानकारी मिलती है। और उसके बाद पॉइंट अगला है कि महाभारत रामायण की अपेक्षा बड़ा है। महाभारत जो है रामायण की अपेक्षा काफ़ी बड़ा है। इसकी रचना महर्षि व्यास ने की थी। रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि जी ने की थी और महाभारत की जो रचना है वो महर्षि व्यास जी ने की थी। कहा जाता है कि महाभारत की रचना तीस वर्षों में की गई थी। कितने वर्ष में महाभारत की रचना की गई थी? तीस वर्षों में की गई थी। इस ग्रंथ का मौलिक नाम जय था, यानी कि सबसे पहले महाभारत जो आप लोग आज नाम सुनते हैं इसका पहले नाम था जय। ठीक है, जय के बाद इसे भारत नाम दिया गया। पहले तो जय था, उसके बाद इसका नाम कर दिया गया भारत। और भारत नाम देने के बाद उस समय जब भारत इसका नाम था तो उस समय इसमें चौबीस लाख श्लोक, सॉरी चौबीस हज़ार श्लोक थे, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार। ठीक है, जब महाभारत का नाम भारत था तब इसमें मात्र चौबीस हज़ार श्लोक थे। बाद में जब इसमें उपाख्यानों को जोड़ा गया तो इसे महाभारत नाम दिया गया। ठीक है, तो इस प्रकार ऐसे ऐसे करके इसका नाम महाभारत पड़ा। ध्यान रखेंगे, वर्तमान समय में या फिर वर्तमान में इसमें एक लाख श्लोक हैं करंट टाइम में। पहले जब भारत नाम था तो चौबीस थे, चौबीस हज़ार थे, लेकिन जब इसमें उपाख्यानों को जोड़ा गया तब इसका नाम महाभारत पड़ा। तो वर्तमान समय में इसमें एक लाख श्लोक हो गए। इसे अट्ठारह खंडों जिन्हें पर्व कहा गया है इसमें विभाजित किया गया है। यानी श्लोकों को, सॉरी, जो आप मतलब कि वर्तमान समय में एक लाख श्लोक हैं और जो महाभारत है इसको अट्ठारह खंडों में विभाजित किया गया है, जिनको पर्व के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि रामायण को सात कांडों में विभाजित किया गया है, उसी तरह महाभारत को अट्ठारह खंडों में विभाजित किया गया है। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। आई होप आपको इसके बारे में डीपली जानकारी मिल गई होगी और आपके दिमाग में बैठ भी गया होगा क्वेश्चन। अगर आएगा तो आप बेशक अच्छे से लिख सकते हैं। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का महत्व बताइए। ये भी बहुत ही प्रथम प्राथमिकता वाला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे तो जानते हैं इसके बारे में। उत्तर लिखेंगे कि पुराण भारतीय साहित्य की अमर रचना है। पुराण की बात करें, पुराणों की बात करें, जो पुराण है, वेद पुराण, ठीक है, तो पुराणों का बहुत बड़ा योगदान है भारतीय प्राचीन इतिहास में और पुराण भारतीय इतिहास की अमर रचनाएं हैं, ठीक है, जो कभी समाप्त नहीं हो सकती, ठीक है, अमर रचनाएं हैं। पुराण का तात्पर्य प्राचीन से होता है, मतलब कि पुराण का मतलब प्राचीन होता है। डॉक्टर राजबली पांडे ने पुराणों को प्राचीन भारतीय इतिहास का विश्वकोश माना है। इसका अर्थ है पुराना आख्यान। पुराणों के वर्ण्य विषय के बारे में कहा गया है कि सर्गस्य प्रतिसर्गस्य वंशो, ठीक है, मनवंतराणि च वंशानुचरिताम चरितम चैव पुराणम पंच, ठीक है, पंचलक्षणम। तो का अर्थ है अर्थात पुराणों के अंतर्गत सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनवंतर और वंशानुचरित का समावेश है और यही पुराणों के पंच लक्षण हैं। प्रोफेसर एस पाठक के अनुसार वंश और वंशानुचरित पुराण साहित्य के आवश्यक अंग बताए गए हैं और पुराणों में विभिन्न शासन वंशों के वंश वृक्ष दिए गए हैं। पुराणों का रचना काल महाकाव्यों से गुप्त काल तक माना जाता है। पुराणों की संख्या 18 है जो भिन्न भिन्न समयों पर रचे गए हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे। पुराणों की संख्या कितनी है? 18, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, बहुत ही कॉमन प्रश्न है। ओके, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि कुमार गुप्त की प्रथम उपलब्धियां बताइए। ठीक है, तो कुमार गुप्त जो कि इतिहास के थे, ठीक है, इन्होंने क्या क्या अचीव किया है, किन किन राज्यों पर आक्रमण करके विजय प्राप्त की है और इनका शासनकाल कब तक रहा है और ये कहाँ के राजा शासक बने, इसके बारे में ही जानकारी देनी है। तो कुमार गुप्त की कुछ अचीवमेंट थी जिनके बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय की मृत्यु के बाद उसका पुत्र जिसका नाम कुमार गुप्त है वो राज सिंहासन यानी कि राज्य का राजा बना, शासक बना। उसने चौदह सौ सॉरी चार सौ चौदह उसने चार सौ चौदह से चार सौ पचपन ईस्वी तक शासन किया। उसने अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान किया। किस चीज़ का? अश्वमेध का जो यज्ञ था उसका अनुष्ठान है वो कुमार गुप्त ने किया। इसकी पुष्टि उसके एक स्वर्ण सिक्के से होती है, मतलब इसकी पुष्टि कन्फर्म जो होता है उसके एक सोने के सिक्के से होती है। वह भगवान कार्तिकेय का उपासक था, यानी कि भगवान कार्तिकेय को पूजता था। जैसे कि हम लोग बहुत सारे देवी देवताएं हैं हमारे, ठीक है, पूरी हमारे दुनिया में, ठीक है, कोई भगवान शिव को मानता है, कोई अल्लाह को मानता है, तो कोई भगवान विष्णु को मानता है, कोई शिव को मानता है, कोई माता शेरावाली। इसी तरह बहुत सारे लोग हैं अलग-अलग भगवान को मानते हैं। उसी तरह जो कुमार गुप्त थे ये कार्तिकेय को उपासक थे, किंतु अन्य धर्मों के प्रति पूर्णता उदार सहिष्णु था। मतलब कहने का मतलब ये नहीं कि कार्तिकेय के पुजारी थे, कार्तिकेय भगवान की पूजा करते थे या फिर उन्हीं के वो उपासक थे तो वे अन्य धर्मों का बहिष्कार करते थे, नहीं, बिल्कुल नहीं। वो उसके प्रति भी वो अपना एक जैसा नियम कानून होना चाहिए, जैसे एक नॉर्मल व्यक्ति किसी भी धर्म को ठुकराता नहीं या फिर किसी धर्म के भगवान को ठुकराता नहीं या फिर उनके बारे में गलत बात नहीं करता, ठीक है। उसी तरह ये भी थे कि अन्य किसी भी धर्म के बारे में गलत सोचते नहीं थे या फिर किसी भगवान के बारे में कुछ बोलते थे, बोलते नहीं थे। उसने बौद्ध, शिव तथा सूर्य के प्रति आस्था प्रकट की है और शासन काल के अंतिम वर्षों में पुष्यमित्रों का भयंकर आक्रमण हुआ और जिसमें चार सौ पचपन ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे कुमार गुप्त के बारे में।
अगला है कि बिंदुसार कौन था, ये भी, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के उपरांत, चंद्रगुप्त मौर्य के उपरांत उसका पुत्र बिंदुसार। ध्यान रखेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र का नाम था बिंदुसार और बिंदुसार के पिता का नाम था चंद्रगुप्त। इस बात को ध्यान रखेंगे। लगभग दो सौ अट्ठानबे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर आसीन हुआ कौन? बिंदुसार। उसे पुराणों में वारिसार, जैन ग्रंथ में सिंहसेन और यूनानी ग्रंथ में अमृत, ठीक है, अमित्रो अमित्रोन्वेटीस अमित्रघात कहा गया है। उसने अपने शासनकाल में कोई नई विजय नहीं की है, परंतु अपने पिता चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य की सुरक्षा की। उसके शासनकाल की प्रमुख घटना तक्षशिला का विद्रोह थी, जिसे सैनिक शक्ति से दबा दिया गया। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक सा परिचय बिंदुसार के बारे में। अब आ गया क्वेश्चन हूण कौन थे, इसके बारे में जानते हैं। ये प्रमुख प्रश्न है, कई बार आ भी चुका है, तो ध्यान से सुनेंगे कि हूण मध्य एशिया के एक खाना बदोश बर्बर जाति थी। ठीक है, हूण जो थे एक प्रकार की जाति थी, जनजातियाँ थी, ठीक है, जाति थी। वे अत्यंत नृशंस एवं आतताई आतताई थे। किन्हीं कारणों से इन्होंने अपने मूल स्थान को छोड़कर पश्चिम की ओर बढ़ना प्रारंभ किया। दो शाखाओं में विभक्त हो गए, पश्चिमी शाखा के हूण तथा पूर्वी शाखा के हूण। हूण तो एक ही जाति थी, लेकिन उसमें ये लोग अपनी जो जगह थी, जो अपने स्थान थी, अपने निवास स्थान को छोड़कर ये दो भागों में डिवाइड हो गए। कुछ लोग पश्चिमी शाखा के हूण में चले गए, कुछ पूर्वी शाखा के हूण, मतलब कि कुछ पूर्वी शाखा में चले गए, कुछ पश्चिमी शाखा में चले गए। कौन? हूण लोग। ठीक है, पश्चिमी शाखा के हूण फैलते हुए यूरोप तक बढ़ गए थे। कहाँ तक बढ़ गए थे? यूरोप तक बढ़ गए थे। कौन? पश्चिमी शाखा के हूण। और इनके ध्वंसात्मक कार्यों के कारण रोम साम्राज्य को काफ़ी हानि पहुँची। पूर्वी शाखा के हूण क्रमशः आगे बढ़ते हुए आक्सस नदी के तट पर पहुँच गए। पूर्वी शाखा के हूणों को श्वेत हूण के नाम से जाना जाता था। महाभारत के भीष्म पर्व में इन हूणों का उल्लेख पारसिकों के साथ हुआ है। कालिदास के अनुसार इस सरिता के तट पर पहुंचकर रघु के घोड़े यहाँ की रेतों में लोट अपनी थकान मिटाने लगे। लौटने की इस प्रक्रिया में उनके शरीर में जो केफर लग गई थी उसी, ठीक है, उसे उठाकर उन्होंने हिलाते हुए झाड़ दिया। यहाँ रघु ने अपने पराक्रम से जिन हूण नरेशों को मार डाला था, उनकी स्त्रियाँ सिर पीट कर इतना रोई कि उनके गाल लाल हो गए। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में बेसिक परिचय। ठीक है, अगला कि परवर्ती गुप्तों के इतिहास की जानकारी के दो अभिलेख साक्ष्यों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन गारंटी नहीं कि आएगा नहीं आएगा, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। और अगला है कि तोरमाण कौन थे, भी क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की, लेकिन कौटिल्य क्यों प्रसिद्ध है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसके बारे में जानते हैं।
उत्तर लिखेंगे कि कौटिल्य रचित अर्थशास्त्र चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौटिल्य ने की थी। इसमें तत्कालीन भारत का स्पष्ट चित्रण मिलता है, यानी कि बाकायदा फोटो के माध्यम से जानकारी मिलती है, परंतु निश्चित रूप से यह नहीं कहा जा सकता कि अर्थशास्त्र में वर्णित व्यवस्था कहाँ तक व्यवहारिक थी और कहाँ तक आदर्श मात्र। कौटिल्य और चंद्रगुप्त मौर्य परस्पर मित्र थे। कौन? कौटिल्य और चंद्रगुप्त दोनों मित्र थे, इस बात को ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि रामगुप्त कौन थे? तो ध्यान से सुनेंगे, यह समुद्रगुप्त का पुत्र एवं चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का भाई था। कौन? रामगुप्त। इसकी ऐतिहासिकता का उल्लेख साहित्यिक स्रोत से तथा काव्य मीमांसा, श्रृंगार प्रकाश तथा देवी चंद्रगुप्तम तथा पुरातात्विक स्रोतों एवं मुद्राओं से प्राप्त होता है। इसे इतिहास में, ठीक है, क्लेव नृप की संज्ञा से पुकारा गया। अभिलेखों में खाम्बता लेख, सगली लेख तथा बिलसड़ लेख भी इतिहास पर प्रकाश इसका पड़ता है। तो रामगुप्त के बारे में बेसिक परिचय लिखेंगे। और अगला भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सुदर्शन झील का निर्माण किसने कराया था? तो सिंपल सी बात है, इस झील का निर्माण है वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में बनवाई गई थी। बहुत प्रमुख प्रश्न है, उत्तर पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, फाह्यान कौन था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका भी उत्तर लिखेंगे कि फाह्यान धार्मिक दीक्षा ग्रहण के बाद बौद्ध धर्म के त्रिपिटक अध्ययन के लिए तीन सौ निन्यानबे ईस्वी में चार भिक्षुओं हवेकिंग, ताओचिंग, हवीन और हवेवोई के साथ भारत यात्रा के लिए चल पड़ा। वह भारत के उत्तरी पश्चिमी मार्ग से पंजाब में प्रविष्ट हुआ और भारत के विभिन्न नगरों का भ्रमण करता हुआ ताम्रलिप्त के बंदरगाह पहुंचा। चार सौ चौदह ईस्वी में वह भारत से वापस आ गया। अपने गुप्तकालीन राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक दशा का बहुत अच्छे तरीके से वर्णन किया। वहाँ भारत की राजनीतिक कंडीशन को जाना, सामाजिक सिचुएशन को जाना, आर्थिक, ठीक है, चीज़ों को समझा और धार्मिक चीज़ों को जाना। तो इन सभी चीज़ों का उसने खुद से वर्णन किया है अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। कौन? फाह्यान ने। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, इस क्वेश्चन हमेशा आता है तो ध्यान कर लेंगे, ठीक है। प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, मेगस्थनीज कौन था, ये भी इंपॉर्टेंट कई बार आ चुका है। अगला बहुत कम इंपॉर्टेंट, इसको इग्नोर कर सकते हैं। मिनांडर कौन था, ये भी आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये प्रश्न आगे वाले इग्नोर कर सकते हैं। फिलहाल क्वेश्चन भी, उत्तर भी अगर आपके पास समय तो ज़रूर तैयार कर ले, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिहिर की कुल उपलब्धियाँ ये तैयार कर लीजिएगा। घटोत्कच कौन था, ये भी कभी कभार आ जाता है। गुप्त वंश से जुड़ा क्वेश्चन आएगा पक्का, हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है। गुप्त संवत और गुप्त वंश से जुड़ा, काच गुप्त से जुड़ा भी क्वेश्चन कभी कभार आता है, हमेशा तो नहीं आता, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, जैसे कि अशोक का धम्म बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, ठीक है, ओके। तो इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ज़्यादा समय है नहीं इसलिए हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। बाकी इस पीडीएफ में जो जो मैंने क्वेश्चन सेलेक्ट कराए हैं तो इनको तो ज़रूर ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। बाकी आप लोग ना भी तैयार करेंगे तो चल जाएगा, बाकी समय है तो आप इन सभी का उत्तर तैयार कर सकते हैं। ये एक महासंग्राम पीडीएफ है और इसके अलावा हमारे पास एक और महासंग्राम पीडीएफ है, उसको भी हम आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो आप लोग डाउनलोड करके तैयारी कर लीजिएगा। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group और Telegram का लिंक मिलेगा। तो WhatsApp Group ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा और बोल दीजिएगा कि सर हमें बी ए सेकेंड सेमेस्टर प्राचीन इतिहास का महासंग्राम यानी Ancient History के पीडीएफ चाहिए तो हम आपको सेंड कर देंगे। तो तैयार कर लीजिएगा। बाकी आपके एग्जाम के लिए ऑल the best. मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।